हेलो एवरीवन गूड इवनिंग और वेलकम तो गवर्मेंट प्राइवेट जॉव अलाइट्स सो स्टुडेंट्स इन दिस वीडियो वी आर गूंग तो डिस्कस अबाउट वेरी इंपोर्टेंट टॉपिक और यू वेरी प्रीश टॉपिक एसा टॉपिक जिसके बारे में स्टुडेंट्स में हापस में भी काफी डिसकसन होते हैं और काफी आर्गूमेंट भी होती हैं क्योंकि लेखिए यह टॉपिक ही ऐसा है आज हम बात करेंगे कट आफ के बारे में और जो आपका आज एक्जाम कम्प्लीट हुआ है 20th February 2022 उसके बारे में हम यह भी देखेंगे कि क्योंकि देखिए जहां भी आप पूछोंगे सब यहीं बोलते हैं कि 70% चाहिए selection के लिए that means you need 70% for selection to get into the interview of your infosys exam so देखते हैं इस चीज़ के बारे में हम सारी चीज़े detail में करेंगे is 70% compulsory क्या जिनके 70% नहीं होते वो select नहीं होते इन सारी चीज़े बारे में हम इस वीडियो में completely discuss करेंगे वीडियो को end तक देखेगा और अगर आपके कोई doubt हो या suggestions हो या your personal views हो तो please आप हमें comment section में बताएगा apart from that also आप हमारे telegram channel से भी जुट सकते हैं we have three of our telegram groups the links will be provided in the description हम description में links provide कर देंगे आप वां से join कर सकते हो and apart from that also we are planning to start Wipro W.I.L.P. your exam is on 23rd of Feb so we are planning की एक preparation series लेके आएं for you guys so for that we need a response from you guys getting that means we need a response on telegram that you really want some help you really want some videos or preparation strategies because देखिये इसके लिए काफे time लगता है question search करने पड़ते हैं क्या exam trend है क्या exam analysis है वो सारी चीजे देखके हमें question search करके डालने पड़ते हैं after that after all that we have to record those videos so काफे time लगता है so that is why we want from you कि आप really चाहते हो videos preparation के लिए तो आज चलिए तो बात करते हैं आज हम cut off के बारे हम बात करेंगे so apart from that first of all let me tell you कि हमारी preparation series है और हमारी off campus drive एक playlist चलिए होई है जिसमें कि हम आपको on daily basis एक या दो दिन में कुछ job updates देते हैं उनको आप fill करके जैसे कि आपका इंफॉस exam हुआ है इसके regarding भी हमने already आपको job update दी हुई थी कि आपका exam तब तब है और आप इसे apply कर सकते हो one more thing जो आपका TCS digital hiring है उसकी 25th of feb last date है उसकी video भी हमने अपने चैनल पर upload करती है अगर आपने वह भी नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हो तो students चलिए पहले हम हमारी जो playlist है उनकी तरफ चलते हैं and after that we will start your cut off for today's exam or you can call it cut off for infosys exam तो students देखिए यह हमारा चैनल है government private job alerts so हम यही अप से request करेंगे यही चाहते हैं कि आप हमारी government private job alerts family को grow करने में help कीजिए जिससे हमें और भी motivation मिले और हम आप जैसे ही students की help कर सके और उसके साथ साथ देखिए अब हम discuss करेंगे आपके playlist के बारे में तो देखिए यह हमारा playlist section है यहां पर आप देखिए यह आपका Infosys exam preparation जिससे students ने जो go through की अथा यह सारी वीडियो और बिल्कुल काफी ज़्यादा help हुई थी उन students की so देखिए video account 33 है off-campus drives देखिए आपकी 100 वीडियो हमने और रड़ी upload कर दी है TCS videos there are lot of playlists अगर आप चाहते हो तो that are completely free of cost हमने सिर्फ आप लोग के लिए ही free of cost यह डाली होई है I know कितने YouTube वाले कितने pay करते हैं या paid help करते हैं काफी चीज़े हैं तो हम उस चीज़ में अभी नहीं जाना चाहते तो जी जो videos है यह because education purpose है और हम चाहते है education purpose free of cost होना चाहिए तो that is why हम यह videos आप लोगों के लिए डालते रहते हैं और same concept है और explanation so I cannot challenge anyone क्योंकि explanation तो आपको ही पता होगा आपने ही videos देखी है तो दूसरों के explanation से क्या difference है हमारे explanation में तो चलिए अब हम बात करते हैं आपकी cut off के बारे में और जितने भी हमने सारी चीज़े भी discuss की हैं और जो रहे चुकी हैं उनके बारे में हम discuss करेंगे तो students देखें इस video में as I told you earlier कि हम in this video हम discuss करेंगे cut off for today's exam आपका exam हो गया 20th feb है आपकी आज और result की और देखिए अगर आपको result की videos देखनी है तो आप result की videos भी देख सकते हो जो आपके हमने अभी जो आपकी expected result date, cut off date ये video पी हमने already upload कर दी है आप इस video को भी देख सकते हो just इस से पहले वही video हमने upload की थी but after that we got a comments कि sir cut off कितनी जाएगी मेरे इतने question correct है, मेरे इतने question wrong है, मेरे इतने good attempts है, तो on that basis we have planned कि हम एक cut off videos भी आप लोग के लिए लेकर आए तो चलिए before that हम पहले test pattern को समझते है थोड़ा सा कि आपका क्या test pattern है तो यहाँ पर देखिए test pattern इनके बारे में हम discuss करेंगे, इसलिए I know कि आपने exam दिया है, यह सारी जीचे आपको पता है, लेकिन apart from that also I want कि पहले आप इन चीज़ों को देखिए, 10 questions 35 minutes, 20 questions 20 minutes and your pseudocode 5 questions 10 minutes and the most important is your puzzle solving 4 questions and your 10 minutes, so अब देखिए, काफी doubt तो यह है students के, की sectional cut off होती है या नहीं, तो देखिए, Infosys में बिल्कुल sectional cut off होती है, मैं फिर से repeat कर रहा हूं, Infosys में sectional cut off होती है, first of all, that means, sectional cut off means you have to qualify each and every section, for example, अगर आपकी 50%, 30% अगर आपकी cut off गई है, तो that means, आपको सारे sections में, in all the 5 sections, you must score 30%, 30% is the example only, this is not the actual cut off, actual cut off we are going to discuss right now, so now see, I'll show you a screenshot first, so you can see, as I already discussed about the test pattern, so in this video, हम सिर्फ आपको test pattern दखा रहे हैं, first of all, now we will be discussing about your cut off, so getting, अब देखिए, so first of all, जो आपके myths है, myth of about 70%, is it actually or not, तो देखिए, आपका जो 70% है, वो तो है, I repeat, Infosys 70% मांगती है, qualify करने के लिए, लेकिन 70% क्या होता है, अब आप यहाँ पे देखिए, यह आपके mathematical questions है, यहाँ पे 10 questions है, that means, आपको 7 questions correct करने होंगे, तभी आपको interview का call आएगा, is it so, so let me tell you, यह ऐसा नहीं है, means, it is not like that, for example, this is not 70%, I repeat, this is not 70%, this is 70 percentile, और I guess, आप सभी को पता होगा, 70% or percentile में क्या difference होता है, I know, I think everyone of you knows about that, percentile means, let me tell you, a brief, let me tell you about the percentile system also, percentile or you can call it a normalized score, देखिए, this is your 10 questions, 10 questions, और 70% आपका, 7 questions है, but, listen to me carefully now, this is the 70% of 10 questions, but, आपका जो 70% होता है, वो 70% आपका, percentile score होता है, percentile means, आपके 10 questions है, and let's, suppose, आपका जो topper है, means, mathematics का जो topper था, he has scored 8 questions only, that means, ये 8 questions ही, आपके 100 percentile या 100% बनेंगे, not the 10 questions, getting, अब देखिए, उसके basis पर 70 questions कितने होगे, आपके 5 to 6 questions, आपके 70 questions होगे, that means, 5 to 6 questions ही आपके 70% हो जाते हैं, इसका मतलब, आपका जो scoring है, आपके गर 5 to 6 questions ठीक है, that means, you are in a safe zone, not the 7 questions, getting students, getting students, तो मैं यही आप लोगों को बता रहा था, कि आपका जो percentile होता है, वो आपको क्या होता है, कि जितना भी आपका score होता है, किसी topper का, वही आपका 100% होता है, यह 100 percentile बोल लीजिए, यह आप अपने accordingly set कर सकते हो, and on that basis, क्या होता है, आपका यह questions हम set करते हैं, for example, यहाँ पे 10 to 20 questions थे, so let us suppose कि कि किसी के 18 या किसी के 17 questions correct है, जो आपका topper है, उसके 16 ले लीजिए, चलिए 16 questions correct है, तो देखे, क्योंकि 20 minutes भी है आपके, अगर आपके 16 questions correct है, for example, कोई topper है आपका, उसके किसी particular section में 16 questions correct है, that means, इसका 70% कितना होगा, तो आपको वो देखना है कि वो आपका sectional cut off हो, तो देखे, ये कितना होगा, आपका 11, 10-11 questions होते maximum, so 10-11 ये आपकी cut off होगी, तो आप देख लीजे कि, how the cut off is actually, because there are a lot of students who have a doubt कि 70%, I haven't scored 70%, so I will not get the interview mail, so I guess, now everyone of you knows about it, so the 70% is actually your 50-55% only, getting, अगर आप 70% check कर रहे हो, that means, आप 50-55% directly 10 questions का निकाल सकते थे, वही आपका cut off होती है, getting, यहाँ पर 25 का आप देख लीजे, अगर आपका 20 highest score है, तो उसका, आप देख लीजे 70% कितना होगा, 13-14 question, या 14-15 question आपका, यह हो जाएगा, 14-15 question, देखिए, यह screenshot ले लीजिए, जिनके भी इतनी questions है, वो बिल्कुल safe zone में है, कोई problem नहीं है, अपनी interview की preparation continue रखिए, because ultimate वही है आपका, क्योंकि आपका exam जैसा होगा, ठीक है, आपको उस पर focus करना है, यहाँ पर देखिए, 10 questions है, as already I told you, sorry, आपके 5 questions है, यह आपके 5 questions हैं आपके, तो 5 questions का कितना हो जाएगा, आपका, यह हो गया, 2.5, that means, 2-3 questions आपके ठीक होने चाहिए, इसमें, 2-3 questions, 2.5 आपका 50% है, या आप देखिए, 5 questions में से, अगर for example, आपके 3 questions या 4 questions correct है, तो उसका 70% आप देख सकते हो, getting, तो 2-3 questions है आथा है, क्योंकि 4 questions का 70% होता है, आपका 728, 28 means 2.8, तो आपका average score 2-3 के बीच में रहता है, यहाँ पे देखिए, अगर आपके 3 questions भी हैं, तो 3 questions correct है, for example, puzzle में, because 4 questions, काफी कम बच्चों के correct होते हैं, तो 3 questions suppose कीजिए, आपके correct है, तो 70% कितना होता है, 2.1, that means, approach to 2-3 questions, 3 questions तो रहे लिए, लेकिन 2 questions आपका maximum होता है, यहाँ पे, getting, तो यह आपकी cut off होगे, 2-3, 2-3, यह आपके 10-11 हो गया, यह 5-6, और यह आपका हो गया, यहाँ पे 14-15 questions, तो देख लीजिए, आपका इस basis पर जो cut off होती है, वो set की जाती है, I guess आप लोगो और चीज समझ में आगी होगी, तो students, अब comment section में, आप लोग अपने हमें माक्स बताएगा, so please tell your marks in the comment section, how much you got or how much you have attempted, getting, and one more thing, those students who are commenting that the questions which you told on 3 p.m. slot are not same as our paper, so you guys can give your questions as well, we do not have any problem, we do not discriminate anyone, if you will provide your questions, then definitely we will solve those questions and we will provide the solution to you guys also, getting, because we got those questions from our students, so we have made the video on the basis of that questions only, getting, so this is all about today's video, we have, I guess we have discussed each and everything about the cutoff score and your 70%, 70% is a real or myth, so now I guess you all got it, how 70% of your infosys actually matters, so this is all about today's video, so I guess we have covered each and everything about your cutoff also, sectional cutoff also, because there are a lot of comments that is sectional cutoff there in infosys, so yes sectional cutoff is there, two points, now and the third point is, when is your exams, or exam results are coming, so the exam result, your interview dates, your offer letter, so each and everything we have discussed in our previous video, if you want to watch those things, so you can check out our playlist and you can go through that, so this is all about today's video students, I hope you all have done well in your exam, and I want each and every one comment from you guys, telling about your opinions, thoughts, and your marks, and your score, getting, so this is all about, so all the best, and God bless you all.